दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं दो आर्टिकल। पहला आर्टिकल है आर्थिक हकीकत और कर कटौती का सच। ये आर्टिकल जो है तो अभी हाल ही में जो कॉर्पोरेट टैक्स में कटौती की गई है तो ये आर्टिकल उससे रिलेटेड है कि क्या उसकी मतलब कि उसके क्या मतलब सकारात्मक और क्या नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं, क्या कुछ करने की भी ज़रूरत है, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल है। और जो गवर्नमेंट के कुछ इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो हैं तो उसको थोड़ा सी आर्टिकल क्रिटिसाइज़ भी करता है, तो उसको मतलब कि हम देखें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट अपना आर्टिकल है कि ये वैश्विक बाज़ार में धमक बढ़ाया भारत की। भारत जो है तो वर्तमान में जैसे कि जो एक प्रकार से अमेरिका चीन के बीच ट्रेड वार है है ना, और भी अन्य देश जो है तो संरक्षणवाद की नीतियों को ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं, तो उस संदर्भ में जो है तो भारत को यदि अपने मतलब कि विकास दर को ज़्यादा मतलब तेज़ी देनी है तो किस प्रकार से भारत को अपने निर्यात को किस प्रकार से बढ़ाने की ज़रूरत है ना, और क्या कुछ किए जाने की ज़रूरत है, उससे संबंधित आर्टिकल डिस्कस करता है, तो उस पर हम डिस्कस करेंगे, है ना। चलते हैं पहले आर्टिकल की तरफ कि वैश्विक बाज़ार में धमक बढ़ाए भारत। अभी यदि बात की जाए कि वर्तमान में जो भारत की स्थिति है वैश्विक बाज़ार में, तो बात मात्र जो है तो वैश्विक व्यापार का मात्र दो फीसदी ही भारत की हिस्सेदारी वैश्विक व्यापार में है, जो कि भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा एक प्रकार से निराशाजनक माना जा सकता है। भारत को यदि अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में एक निर्णायक भूमिका के तौर पे उभरना है तो निश्चित तौर पे उसे अपने हिस्सेदारी को वैश्विक व्यापार में बढ़ानी होगी, है ना। एक क्योंकि निश्चित तौर पे ये कई प्रमाण भी रहे हैं कि ज़्यादातर देश जिनकी वैश्विक व्यापार में बड़ी भूमिका रहती है, उनकी जो विकास दर भी होती है तो वो भी ज़्यादा उच्च होती है, तभी जो है तो उनके नागरिकों के लिए बेहतर तरीके से रहन सहन, लिविंग स्टैंडर्ड काफ़ी हाई अच्छा हो सकता है, है ना, और उनके विकास दर भी काफ़ी उच्च हो सकते हैं। इसके उदाहरण के तौर पर देखा जाए कि चीन और दक्षिण पूर्वी एशिया इसके बेहतरीन उदाहरण माने जा सकते हैं। तो चीन के दृष्टिकोण से बात की जाए तो चीन जो कि निर्यात को ज़्यादा बढ़ावा देता है और निर्यात ही उसकी अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण घटक रहा है, है ना। निर्यात से ही उसकी जो इस इतना बड़ा एक प्रकार से उसकी अर्थव्यवस्था जो आज वर्तमान में विश्व के सेकंड नंबर पे आती है, तो उस पर इसके निर्यात की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, है ना। सस्ते श्रम उत्पादन कम, उससे जो है तो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ी और निर्यात पे उसने बहुत ज़्यादा फोकस किया। हालांकि चीन जो है तो अपने इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो गुड्स वगैरह होते हैं उन पे आ, उनको उनकी सामग्री को आयात भी करता है, लेकिन निर्यात उसका ज़्यादा मतलब कि सबल पक्ष माना जा सकता है। वहीं दक्षिण पूर्व एशिया की बात की जाए तो दक्षिण पूर्व एशिया जहाँ आज वैश्विक समुदाय की बात की जाए तो वहाँ पर संरक्षणवाद की तरफ लोग रुख कर रहे हैं। वहीं जो दक्षिण पूर्व एशिया है उसने जो है तो वैश्विक अर्थव्यवस्था में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए उसने जो है तो क्षेत्रीय व्यापार में सहभागिता के जरिए अपने आप को एक प्रकार से जुड़ाव की स्थिति पे रखा और उसने क्षेत्रीय व्यापार की सहभागिता पे ज़्यादा फोकस किया।
अब हालांकि एक प्रकार से भारत के लिए भारत ने भी इस दिशा में काफ़ी मतलब कि अच्छे और सकारात्मक कदम कदम उठाने के प्रयास किए हैं। जैसे कि उसने भी मतलब कि निर्यात निर्यातोन्मुखी अर्थव्यवस्था बनाने के लिए भारत ने भी निर्यातकों को प्रोत्साहन देने देने के लिए कई ज़्यादा कई घोषणाएं भी की हैं, है ना। इस दिशा में सरकार की प्रतिबद्धता भी देखी जा सकती है कि उसने भी उन्नीस से बीस फीसदी निर्यात वृद्धि को ले जाने की बात भी की गई है, है ना। तो ये संकेत जो मिलता है कि सरकार जो है तो इस दिशा पे मतलब कि काफ़ी ज़्यादा प्रयासरत है। पिछले दो साल में भी यदि देखा जाए तो इसी के सकारात्मक परिणाम के तौर पे देखा जा सकता है कि हमारा जो निर्यात है तो लगभग नौ फीसदी उसमें वृद्धि देखने को मिली है, जबकि जो दो हज़ार चौदह से सोलह में जो है तो निचले स्तर पर था, है ना। और यदि हमें वैश्विक मंच पे आज जिस प्रकार से हम देख रहे हैं कि जो एक प्रकार से व्यापार संबंधित जो है तो एक प्रकार से मुद्दा ही वैश्विक मंच पे छाए रहते हैं, तो हमें ज़रूरत ये है कि यदि हमें अपने दुनिया के बाज़ारों में हमें ज़्यादा प्रतिस्पर्धी होने की ज़रूरत वर्तमान समय में है, है ना। और इसके शुरुआती के तौर पे यदि देखा जाए कि अमेरिका और चीन के मध्य जो है तो भी ट्रेड वार की समस्याएं देखने को मिल रही हैं, जिसका असर पूरी दुनिया पर भी पड़ा हुआ है, है ना। और साथ ही साथ अमेरिका के न सिर्फ चीन के साथ बल्कि उनके उसके पड़ोसी कनाडा और मैक्सिको और साथ ही जो है तो यूरोपीय संघ के साथ भी इस तरह के व्यापारिक मतभेद देखने को मिलते रहे हैं, है ना। तो यदि हमें मतलब कि जो व्यापार घाटे को लेकर के जो तो भारत को भी अमेरिका ने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया है कि भारत ज़्यादा इम्पोर्ट ड्यूटी ज़्यादा लगाता है, है ना। तो भारत हालांकि भारत और अमेरिका के यदि कारोबार की बात की जाए तो भारत और अमेरिका के कारोबार में भारत जो है तो जो व्यापार है तो भारत के पक्ष में है, भारत सरप्लस की स्थिति में है, है ना। तो जबकि ये जब अमेरिका द्वारा भारत समेत कुछ विकासशील देशों को भी हालांकि इसी मतलब कि अमेरिका ने जो अपने व्यापार को ज़्यादा मतलब कि बूस्ट देने के लिए उसने जो है तो अमेरिका में जो कुछ चीज़ें मतलब कि उसके बाज़ार में जो है तो विकासशील देशों को कुछ रियायतें बरती गई थी जीएसपी के थ्रू, तो उसको भी अभी हाल ही में अमेरिका ने मतलब कि इसको ख़त्म किया है और इससे भारत को भी इस सूची से बाहर कर दिया है, है ना। तो इसके मतलब कि इसी के प्रतिरोध में भारत ने भी अपने इम्पोर्ट ड्यूटी काफ़ी ज़्यादा अमेरिका के सामानों पे बढ़ा दिया था। तो हालांकि वर्तमान समय में जो है तो दोनों देशों में व्यापारिक मुद्दों पे मतभेद तो हैं, लेकिन उनको सुलझाने के लिए कुछ सकारात्मक कदम भी उठाए जा रहे हैं। तो जहाँ तक इस दिशा में बात की जाए कि आर्थिक मसलों को लेकर के दोनों में मतभेद देखने को मिल रहे हैं, तो वहीं प्रतिरक्षा और सामरिक महत्व के मामलों में दोनों में काफ़ी ज़्यादा नज़दीकियाँ भी देखने को मिल रही हैं, है ना। लेकिन यदि जो हमें जो है तो भारत और अमेरिका के कारोबार संबंध तो ठीक ही है, लेकिन भारत जो है तो भारत को अब जो है तो आरसीपी जैसे समूह की ओर भी कदम बढ़ाने की ज़रूरत है, जिस जिस दिशा में भारत जो है तो प्रयासरत भी है, है ना। जो आरसीपी जैसे कि जो आसियान प्लस चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे देशों का एक व्यापारिक समूह है। तो इस, इसके साथ जुड़ने से भारत की एक समस्या, आशंका भी भारत की ये है कि यदि भारत इससे जुड़ता है तो कहीं भारत के बाज़ार में सस्ते आयातित माल एक प्रकार से बहुत ज़्यादा डंप ना हो जाए, क्योंकि मुख्य तौर पे भारत इस चीन के प्रति ज़्यादा आशंकित है, है ना। लेकिन हम इसमें शामिल होते हैं तो निश्चित तौर पे आयात शुल्क भी हमें घटाना ही होगा, है ना। लेकिन ऐसे भी प्रयास किए जा रहे हैं कि जो विभिन्न इसको ये जो हम जुड़ जाए जब तो उसको कई स्टेज पे इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया जाए ताकि जो हमारे घरेलू उद्योग हैं तो इस प्रतिस्पर्धा से निपटने के लिए वो एक प्रकार से अपने आप को तैयार कर सकें, है ना। और भारत के लिए भी ये ज़्यादा अच्छा यही होगा कि भारत आरसीपी जैसे व्यापारिक समूहों से मतलब कि जुड़े, और क्योंकि इसके बाद जो है तो भारत को एक प्रकार से बड़े बाज़ार तक पहुँच भी सुनिश्चित हो जाएगी, है ना। और ये सही भी है कि हमारे उद्योग जो हैं तो सस्ते आयातित माल के परदेश से जूझ रहे हैं, तो उसकी भी समस्या से भारत को मतलब कि एक प्रकार से निजात मिलेगी, है ना। तो कुछ अध्ययन की, कुछ अध्ययन में भी बातें निकल के आते हैं कि भारत जिन देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौते में शामिल हुआ था, हालाँकि उनके साथ भारत ने मतलब कि भले ही व्यापार घाटा बढ़ा है, लेकिन ऐसे समझौते के बगैर तो आयात भी ज़्यादा महँगे हो जाते हैं, तो इसलिए अच्छा यही होगा कि उनके साथ मतलब कि जुड़ जाए तो एक प्रकार से हमारे लिए भी मतलब कि एक बाज़ार अवसर के तौर पे भी उपलब्ध होता है, है ना। तो इसलिए इन चीज़ों मतलब कि आरसीपी जैसे उससे जुड़ना भारत के लिए भी एक प्रकार से लाभदायक ही होगा। साथ ही जब हमारे उद्योग नए बाज़ारों में अपने लिए संभावनाएँ तलाश रहे हैं तो इस समय तो निश्चित तौर पे ये एक प्रकार से बड़े बाज़ार के तौर पे हमारे लिए एक विकल्प भी होगा। और आरसीपी जैसे क्षेत्रीय समूह से हम मतलब कि जुड़ने के बाद निश्चित तौर पे भारत के मतलब कि जो घरेलू उद्योग है उसमें भी एक प्रकार से निर्यात के लिए प्रतिस्पर्धा भी निश्चित तौर पे क्रिएट होगी, है ना। जहाँ तक भारतीय उद्योग धंधों के संरक्षण की बात है तो इसमें हम अपने इम्पोर्ट ड्यूटी को बढ़ाने के बजाय यदि अपने उद्योगों को वैश्विक बाज़ार के हिसाब से ज़्यादा प्रतिस्पर्धी बनाने में फोकस करें तो वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा, है ना, वो ज़्यादा बेहतर होगा। हाल ही में जो है तो कारपोरेट टैक्स की दरों को कम करके इस प्रकार के कदम सरकार के द्वारा उठाए गए, साथ ही एक्सपोर्ट क्रेडिट बढ़ाने जैसे कदम भी उठाए जाना इसी दिशा में एक प्रकार से एक सकारात्मक कदम माना जा सकता है, है ना। और अन्य सुधार के तौर पे भी जो है तो जो लाल फीताशाही और लाल फीताशाही की घटनाएँ मतलब कि जो सरकारी तंत्र की लचरता है, है ना, तो उनको भी ख़त्म किए जाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो है तो व्यापार को एक प्रकार से जो हमारी उद्योग वगैरह तो उनकी जो प्रोसेस होती है उसको बहुत ही ज़्यादा स्लो कर देते हैं, है ना। तो इसलिए इन चीज़ों पे एक प्रकार से सरकारी तंत्र को भी लाल फीताशाही को भी रोकने की ज़रूरत है। साथ ही साथ जो है तो ज़्यादातर शासकीय सेवाओं को एक प्रकार से डिजिटल कर देने से उसमें ट्रांसपेरेंसी भी आएगी और एक प्रकार से स्पीड भी मेंटेन होगी, है ना। चीज़ें जल्दी जल्दी मतलब कि स्टार्टअप्स वगैरह भी जल्दी खुलेंगे, है ना, तो इंडस्ट्री वगैरह को ज़्यादा मतलब कि उनका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, है ना। और जहाँ आज वैश्वीकरण के दौर पे हमें ज़रूरत आज ये है कि ज़्यादा वैश्विक बने, है ना, और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रवाह बढ़ाने को देश की आर्थिक रणनीतियों का भी हमें महत्वपूर्ण, उसमें भी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने की ज़रूरत होगी, है ना। और साथ ही साथ वैश्विक स्तर पर जो है तो कृषि और उद्योग इन क्षेत्रों, इन सेक्टर्स पर भी ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है और इन्हें हमें जो है तो वैश्विक स्तर पर ज़्यादा प्रतिस्पर्धी बनाने की ज़रूरत है, है ना। यदि ऐसी नीतियाँ बनाई जाएँ कि जैसे कि फूड प्रोसेसिंग वगैरह जो उनके प्रोडक्ट वगैरह हैं तो उनके भी निर्यात मतलब कि उनके निर्यातों में भी ज़्यादा हेल्प मिले, है ना, तो हमारी अर्थव्यवस्था को ज़्यादा बूस्ट मिलेगा इससे, है ना। इसी तरह इंडस्ट्रीज़ वगैरह है तो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ज़्यादा मतलब कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, जिससे कि वे जो है तो विदेशों के विनिर्माताओं विनिर्माता जो है तो उनसे ज़्यादा प्रतिस्पर्धा के लायक बन सकेंगे, है ना। यदि हम अपने ज़्यादा मतलब कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे ज़्यादा फोकस करेंगे, ज़्यादा अच्छा अवसंरचना रहेगी तो निश्चित तौर पे हमारे जो तो उद्योग और व्यापार हैं तो वैश्विक उद्योगों की अपेक्षा ज़्यादा मतलब कि उनके सामने एक प्रकार से टिक सकेंगे, ज़्यादा प्रतिस्पर्धी हो सकेंगे, है ना। तो ये एक प्रकार से ज़्यादा अच्छा हो सकेगा, है ना। और वही निर्यात के लिए एक सकारात्मक दृष्टिकोण जो है तो हमें मिशन मोड के तौर पे भी डेवलप करने की ज़रूरत है ना। तो इस आर्टिकल में इतने ही, चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये अपना आर्टिकल है कि आर्थिक हकीकत और कर कटौती का सच। अभी जैसे कि हाल ही में सरकार के द्वारा कारपोरेट टैक्स में कटौती की गई थी, तो यहाँ पास राइटर के व्यू के हिसाब से उनका मानना है कि इसका जो लाभ है तो ज़्यादातर जो है तो बड़ी कंपनियाँ जैसे कि Asian Paints, Nestle, Hindustan Lever वगैरह, इनको ज़्यादा इससे फ़ायदा होने वाला है, है ना। तो जो बाज़ार है तो हालांकि उससे ज़्यादा मतलब कि बाज़ार को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा निश्चित तौर पे, लेकिन इसका जैसे कि एक प्रकार से बाज़ार में इसमें काफ़ी ज़्यादा आशावादी दृष्टिकोण से भी देखा गया है इसको, है ना। जैसे कि लोग कुछ मतलब कि इन इसको बड़े आर्थिक सुधार की आशा के दृष्टिकोण से भी लोग ज़्यादा मतलब कि इसको देखने लगे हैं। लेकिन ये भी निश्चित तौर पे यहाँ पर राइटर ने इस चीज़ को भी ज़्यादा मतलब कि अच्छे मतलब ज़ोर से उठाया कि जैसे नोटबंदी और नोटबंदी जैसी बड़ी चूक और जीएसटी जैसे गलत इम्प्लीमेंटेशन की जो ये प्रमुख वजहें थी जिसकी वजह से पूरी जो इकोनॉमी है तो कोलैप्स कर गई है, है ना। तो इसके बावजूद भी लोग जो हैं तो उनको एक प्रकार से बड़े आर्थिक सुधार की एक प्रकार से विश्वास अभी भी मतलब बना हुआ है, है ना। जबकि ये जो नोटबंदी और जीएसटी का गलत क्रियान्वयन जो है तो ये एक प्रकार से हमारी जो अर्थव्यवस्था को इन्होंने खोखला ही कर दिया है, है ना, पूरी आपूर्ति श्रृंखला को बाधित कर दिया था। तो लेकिन यदि बात की जाए कि बीते कुछ महीनों में हर आर्थिक संकेतक को में भी नकारात्मक असर देखने को मिले हैं, चाहे वो बेरोज़गारी के दृष्टिकोण से देखा जाए, है ना, तो उसमें भी लगभग सिक्स पॉइंट वन परसेंट बेरोज़गारी भी देखी गई, तो वहीं कमज़ोर निर्यात वृद्धि भी है, है ना, वहीं दंडात्मक कर है, तो वहीं आतंक कर भी, आतंक कर जैसी चीज़ें, साथ ही जो है तो ढहता सार्वजनिक क्षेत्र, ये चीज़ें जो है तो साथ ही साथ जो हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट भी पिछली तिमाही जो है तो लगभग पाँच फीसदी फिसल के हो गई थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा हमारे आर्थिक दृष्टिकोण से बात की जाए तो एक, एक प्रकार से नकारात्मक संकेत हैं और वही आर्थिक मंदी की दौर भी मतलब की है, है ना। तो यदि वहीं इसी दृष्टिकोण से बात की जाए कि वाहनों की बिक्री में भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, जहाँ बीस वर्ष के निचले स्तर पर इनको देखा गया, वहीं विनिर्माण में भी कोई ज़्यादा खास वृद्धि देखने को नहीं मिल रही है ना। तो वित्तीय सेवाएँ, बैंकिंग, ये सब एक प्रकार से संकट के दौर से गुजर रहे हैं। तो इसके बीच में यहाँ मतलब कि जो अचानक कर कटौती की घोषणा कर देने से मतलब कि जो है तो अर्थव्यवस्था को एक प्रकार से सकारात्मक माहौल मिला है निश्चित तौर पे। लेकिन ये इस, इसमें से मतलब कि यहाँ पर राइटर ने जो है तो इस सुधार से संबंधित मतलब फोकस किया है कि जो है तो एक संतुलित निरंतर और समान वृद्धि के लिए जो है तो ज़मीन, श्रम और पूंजी की बेहतर उत्पादकता आवश्यक है, है ना, उसके लिए निरंतर समान वृद्धि के लिए। दुनिया भर का अनुभव इस की बात की जाए तो जो उत, उच्च उत्पादकता है तो उसके दो वाहक हैं। पहला, एक सच्ची बाजार आधारित अर्थव्यवस्था जो आर्थिक कारकों को प्रतिस्पर्धी और प्रोत्साहन दोनों मुहैया कराती है, है ना। इससे क्या होगा कि कम की कम कीमतें होंगी और स्थिर भी स्थायित्व भी बना रहेगा। इससे क्या होगा, खपत और निवेश को भी ज़्यादा मतलब कि बूस्ट मिलेगा। और दूसरी बात यदि की जाए तो एक नियामकीय शासन और न्याय व्यवस्था जो कि अच्छे कारोबारियों को एक प्रकार से प्रोत्साहित करती है, साथ ही साथ जो बुरे कारोबारी हैं उनको दंडित भी करती है, है ना। इसके परिणाम की बात की जाए तो उन्नीस सौ नब्बे के दशक में जो उदारीकरण का दौर आया था तो इस उस समय जो है तो ये जो दोनों कदम थे ये एक प्रकार से नहीं सफल रहे थे, है ना। तो यही कारण है कि जो है तो हमें एक प्रकार से भ्रष्टाचार में भ्रष्टाचार, कर्ज और मुद्रास्फीति वगैरह का सामना भी हमें करना पड़ा था। तो इनसे उबरने में जो है तो एक प्रकार से काफ़ी ज़्यादा समय भी लगा था। तो भारत की जो सरकारों ने एक प्रकार से विकृत पूंजीवाद के ज़रिए हालात मतलब और भी ज़्यादा ख़राब हो गए थे। तो इनको जो है तो प्रोत्साहन और प्रतिस्पर्धा को गति देने के लिए हमें जो है तो कारोबारों में प्रवेश और निर्गम को काफ़ी ज़्यादा सहज बनाने की ज़रूरत होगी, है ना। तो इसके लिए सबसे बड़ी बाधा है भूमि अधिग्रहण संबंधित। ये जो है तो भारत के कारोबार को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है, है ना। साथ ही साथ जो इसमें कारो मतलब कारोबारी मंजूरियाँ हैं तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, है ना। तो इनको भी मतलब कि सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है। और संचालन नियम और न्याय व्यवस्था में भी काफ़ी ज़्यादा प्रयास करने की ज़रूरत है कि इसमें भी काफ़ी ज़्यादा सुधार हो, है ना। वहीं केंद्रीय बैंक, बैंक और वित्तीय कंपनी की निगरानी में यह भी एक प्रकार से असफल ही रहे थे।
तो इन पे भी काफ़ी कुछ मतलब कि सुधार किए जाने की ज़रूरत है। वहीं बुनियादी ढांचा क्षेत्र के नियामकों का व्यवहार और राजस्व अधिकारियों की वसूली की प्रवृत्ति बाज़ार अर्थव्यवस्था के लिए भी मतलब कि ज़्यादा सकारात्मक नहीं रहे हैं, है ना। इसी के चलते जो है तो बहुत ही ज़्यादा कम समय पे संसाधन भी बर्बाद हो रहे हैं, है ना, इन चीज़ों से। तो वही जो जो सरकारी परियोजनाओं की निविदा में भी काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ियाँ देखने को मिल रही हैं, तो इसका निश्चित तौर पे डायरेक्ट ही उत्पादकता पर असर पड़ता है, वहीं भ्रष्टाचार भी इससे जन्म लेता है। तो कर कटौती के पीछे जो तो सुव्यवस्थित सुव्यवस्थित बदलाव यहाँ पास मतलब कि राइटर ने जो यहाँ पास ये बताना चाहते हैं कि जैसे कि भी सरकार ने ये जो कर कटौती का डिसीज़न लिया था, तो ये कर कटौती का डिसीज़न सरकार ने तत्कालिक तौर पे लिया था, ना कि कोई सुव्यवस्थित ढंग से इसको लिया गया था, है ना। तो इसके पीछे कोई सोची समझी रणनीति नहीं थी। तो यहाँ पर जैसे कि एक बार ये एक जो है तो अर्थव्यवस्था के तमाम संकेतक जैसे कि 2013 से भी बुरी स्थिति पे देखने को मिल रहे हैं, है ना। जबकि जो 2013 में भ्रष्टाचार, विकृत पूंजीवाद और नीतिगत पंगुता से त्रस्त जो है तो सरकार मतलब कि उस समय एक प्रकार से वर्तमान जो सरकार है तो एक प्रकार से इसको आशा की नज़र से देखा गया था। तो सही यही है कि इस कर कटौती का जो असर है इतना ज़्यादा व्यापक है, निश्चित तौर पे इस, इसके सकारात्मक परिणाम तो देखने को मिलेंगे, लेकिन जो है तो इसको बहुत ही मतलब कि जल्दबाजी में और बिना किसी रणनीति के ये ये कदम उठाए गए हैं। फिर भी इसके भी कोई मतलब क्या ज़्यादा सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे, इसके बारे में ज़्यादा स्पष्टता देखने को नहीं मिल रही है, है ना। तो ये यानी कि यहाँ पास प्रश्न भी खड़ा होता है कि ये जो है तो ये खपत बढ़ा करके मांग में इजाफा कैसे करेगा, इस बात पे मतलब कि यहाँ पास राइटर ने जो है तो सस्पेंस व्यक्त किया है। तो बस जैसे कि ना यही है, बस आज के आर्टिकल में इतना ही। बस नमस्कार दोस्तों।